नमस्ते भारत, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे चिक्स वर्ल्ड। तो आज हम सीखेंगे kurkurepasta बनाना। kurkurepasta बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है, बहुत ही ज़्यादा क्रंची और बहुत ही ज़्यादा फ्लेवरफुल है। बच्चों को तो ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है। बिल्कुल मार्केट की तरह आज हम kurkurepasta बनाएंगे, तो वीडियो को आप अंत तक ज़रूर देखें। अगर आपको मेरा recipe देखना पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, जिससे हर नोटिफिकेशन आपके फ़ोन पर आता रहे। सबसे पहले हमें बाउल के अंदर pasta निकाल लेना है। तो यहाँ पे मैंने Microni का इस्तेमाल किया है, आप कोई सा भी pasta का यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं। एक बाउल करीब मैंने pasta लिया है, आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे pasta ले सकते हैं। उसके बाद हम यहाँ पे पतीला लेंगे। पतीले के अंदर हम सबसे पहले दो ग्लास पानी निकाल लेंगे और पानी को हम गर्म होने देंगे। और पानी हमारा यहाँ पे गर्म हो चुका है, तब हम इसके अंदर डालेंगे एक tablespoon refined oil. Refined oil के साथ साथ हम इसके अंदर डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। और नमक डालने के बाद दोबारा से हम पानी को यहाँ पे गर्म होने देंगे। तो थोड़ी देर बाद आप देखेंगे पानी में से बॉईल आना शुरू हो चुका है। तब हम इसके अंदर डालेंगे Microni और Microni को हम एक बार यहाँ पे स्टर कर लेंगे। उसके बाद हम Microni को यहाँ पे बॉईल होने देंगे। Microni को हमें यहाँ पे 70 टू 80 परसेंट ही कुक करना है। थोड़ी देर बाद आप देखेंगे हमारा Microni जो है वो अच्छे से बॉईल हो चुका है, 70 टू 80 परसेंट कुक हो चुका है। अब हम इस Microni को बाउल के अंदर निकाल लेंगे और पानी को फेंक देंगे। उसके बाद हम यहाँ पे कढ़ाई लेंगे, कढ़ाई को अच्छे से गर्म कर लेंगे। उसके बाद हम कढ़ाई के अंदर डालेंगे Refined Oil और Refined Oil डालने के बाद हम गैस का फ्लेम लो रख देंगे और लो फ्लेम पे हम तेल को गर्म होने देंगे। जब तक हमारा तेल गर्म हो रहा है, हम एक प्लेट के अंदर सबसे पहले Corn Starch निकाल लेंगे। Four table spoon Corn Starch निकाल लेंगे। Corn Starch की जगह आप कॉर्नफ्लावर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। Corn Starch डालने के बाद अब हमने जो Microni बॉईल किया था वो Microni हम Corn Starch के अंदर डाल देंगे और अच्छे से हम Microni के ऊपर Corn Starch की कोटिंग कर लेंगे। और एक बार में आप Microni ना डालें, थोड़ा थोड़ा करके Microni डाल करके इसको अच्छे से मिक्स कर लें। तो यहाँ पे हमने Microni को अच्छे से मिक्स कर लिया है, Corn Starch इसके ऊपर लग चुका है। अब हम इसको छान लेंगे। छानने के बाद जितना भी Corn Starch था वो हमने हटा लिया है और Microni को हमने दूसरे प्लेट के अंदर निकाल लिया है। और यहाँ पे हमारा तेल भी अच्छे से गर्म हो चुका है। अब हम यहाँ पे एक एक करके Microni या एक बार में Microni आप इसके अंदर डाल सकते हैं। अब आपका Microni जो है वो बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा। उसके बाद आप यहाँ पे जो है गैस का फ्लेम मीडियम रख करके ही Microni को पकाएं। थोड़ी देर Microni अच्छे से पक चुका है। अब हम यहाँ पे Microni को स्टर करेंगे। आप देखेंगे कितना खिला खिला हमारा Microni बना है। अब हम Microni को थोड़ी देर अच्छे से पकने देंगे। उसके बाद दोबारा से हम Microni को यहाँ पे स्टर करेंगे। Microni को हम तब तक पकाएंगे जब तक हमारा Microni जो है वो कलर चेंज नहीं कर देता। तो हमारा Microni जो है वो कलर चेंज करने लगा है। अब हम इसको थोड़ी देर और स्टर करेंगे और पकने देंगे। बहुत लोग गलती ये कर देते हैं कि Microni को बॉईल करके सीधा तेल के अंदर डाल देते हैं और हमारा Microni जो है वो बिल्कुल भी खिला खिला नहीं बनता, बिल्कुल स्टिकी सा बन जाता है। तो ऐसी गलती बिल्कुल भी ना करें और हमारा Microni जो है अच्छे से पक चुका है। अब हम इसको बाउल के अंदर निकाल लेंगे। तो यहाँ पे हमारा Microni जो है सारा अच्छे से कुक हो चुका है। उसके बाद हम यहाँ पे दूसरा पतीला लेंगे। पतीले के अंदर हम सबसे पहले थोड़ा सा काला नमक, उसके बाद हम इसके अंदर डालेंगे हाफ टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो कश्मीरी लाल मिर्च का इस्तेमाल करें के लिए, नहीं तो आप लाल मिर्च पाउडर डाल सकते हैं अगर आपको तीखा चाहिए तो। उसके बाद हाफ टेबल स्पून हम इसके अंदर Amchur Powder डालेंगे। उसके बाद हम इसके अंदर डालेंगे half tablespoon chaat masala. Chaat masala तो Chat Masala के बाद अब हम इसके अंदर डालेंगे Maggi Masala. तो यहाँ पे एक सैशे मैंने इस्तेमाल किया है। Maggi Masala से बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। Maggi Masala का यहाँ पे इस्तेमाल ज़रूर करें। इसके बाद सभी मसालों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हमारे मसाले जो है अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। तब हम इसके अंदर डालेंगे Microni और Microni डालने के बाद हम Microni और मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जैसे ही आप मिक्स करेंगे आप देखेंगे हमारे Microni के ऊपर अच्छे से मसाले की कोटिंग हो चुकी है और यहाँ पे हमारा kurkurepasta बन करके तैयार हो चुका है। अब हम इसको सर्व करेंगे। इसी तरीके से आप घर में बना सकते हैं मार्केट जैसा kurkurepasta. बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है, बच्चों को तो बहुत ज़्यादा पसंद आता है। बच्चों के साथ साथ बड़ों भी बहुत ज़्यादा इंजॉय करते हैं। आप इसको एज अ snack खा सकते हैं। आपको मेरा ये recipe कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तब तक के लिए इस वीडियो को like करें, share करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन दबाना ना भूलें। मैं हर दिन नई नई वीडियो लेकर के आती हूँ, तो चैनल पे बने रहे। तब तक के लिए थैंक यू फॉर वॉचिंग।